Hello student, Nirbhay one one YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। स्टूडेंट, इस video में बात करेंगे bcece का जो ट्वेल्थ स्टूडेंट थे, ठीक है, ट्वेल्थ स्टूडेंट के लिए यहाँ पे उसका रिजल्ट रैंक कार्ड सब लोग डाउनलोड कर लिए होंगे, तो उसका रजिस्ट्रेशन एंड choice filling का डेट आ चुका है, ठीक है। रजिस्ट्रेशन एंड choice filling का डेट आ चुका है, तो आप इसको कर सकते हैं। और इसका डेट जो है आज ही डिक्लेयर हुआ है तीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को, ठीक है। तो आइए इस video में पूरा चर्चा करेंगे आपका कब से counselling process स्टार्ट हो जाएगा और सीट मैट्रिक्स कब तक आ जाएगा। यहाँ पे सारा कुछ डेट मेंशन कर दिया है, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट बहुत दिनों से इंतज़ार कर रहे थे, तो यहाँ पे देखेंगे bcece का ये ऑफिशियल साइट है, ठीक है। इससे पहले बता दें कि जो भी स्टूडेंट अगर चैनल पे नए स्टूडेंट हैं, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए ताकि कोई भी अपडेट आता है सबसे पहले आपको video के माध्यम से मिल जाएगा, ठीक है। और, और video अगर अच्छा लगता है ज़रूर एक बार लाइक कर दीजिएगा। यहाँ पे देखेंगे bcece के साइट पे, यहाँ पे bcece के सेक्शन में मैंने गया और यहाँ पे देखेंगे एडवर्टाइजमेंट bcece 2021 लिखा हुआ है। यहाँ पे देखेंगे इम्पोर्टेंट नोटिस, ठीक है, ये शॉर्ट नोटिस दिया है और यहाँ पे लिखा हुआ है डिटेल नोटिस। तो इस पे हमें क्लिक करके डिटेल नोटिस के सेक्शन में डिटेल नोटिस आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए पीडीएफ डाउनलोड हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं कि डाउनलोड हो चुका है और यहाँ पे लिखा हुआ है बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2021 bcece, pcm, pcb या pcmb स्टूडेंट हैं, तो आप लोग यहाँ पे सारा कुछ डेट मेंशन कर दिया है, ठीक है। संयुक्त मेधावी मेधा सूची के आधार पर बिहार राज्य के सरकारी एवं निजी अभियंत्रण संस्थानों में UGEAC 2021 के आधार पर नामांकन उपरांत उपरांत शेष रिक्त सीटों पर नामांकन हेतु किया जाएगा। यहाँ पे यानी आपका जितना भी गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज है या प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेज है उसमें सब आप लोग counselling या रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के माध्यम से आप लोग एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें दी, दिया गया है कि कब से आपका स्टार्ट होगा। और यहाँ पे देखेंगे जो मेन इसका इम्पोर्टेंट डेट है इसको बात करेंगे हम लोग। यहाँ पे seat matrix posting on website, ठीक है। आपका जो जितना भी सीट यानी कितना टोटल सीट वैकेंट है, यानी कितना सीट पे आपका counselling किया जाएगा, ये सीट अपलोड हो जाएगा पंद्रह बारह दो हज़ार इक्कीस को, यानी पंद्रह दिसंबर को, ठीक है। Start date of online registration and choice filling for seat allotment सत्रह बारह दो हज़ार इक्कीस को आपका जो counselling है, रजिस्ट्रेशन एंड choice filling का प्रोसेस वो स्टार्ट हो जाएगा सत्रह बारह से। लास्ट डेट चलने वाला है आपका इक्कीस बारह दो हज़ार इक्कीस तक, यानी सत्रह से इक्कीस तक आप choice filling कर पाएंगे। उसके बाद फर्स्ट राउंड का जो रिजल्ट आएगा वो आ जाएगा पच्चीस, पच्चीस तारीख को आ जाएगा, पच्चीस से उनतीस के बीच आप डाउनलोड कर पाएंगे उसको, ठीक है। यहाँ पे देखिए छब्बीस से उनतीस के बीच आप डाउनलोड कर पाएंगे। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो होगा पाँच।
ठीक है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो होगा यहाँ पे देख सकते हैं छब्बीस बारह से लेकर उनतीस बारह तक है, ठीक है। और डाउनलोड जो अलॉटमेंट लेटर होगा फर्स्ट राउंड का वो पच्चीस से लेकर उनतीस तक। यहाँ पे देखेंगे सेकेंड राउंड का प्रोविजनल सीट अलॉटमेंट रिजल्ट जो मिलेगा पाँच एक दो हज़ार इक्कीस बाईस से लेकर सात एक दो हज़ार बाईस, ठीक है। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो चलेगा आपका सेकेंड राउंड का वो छः एक दो हज़ार इक्कीस से लेकर सात एक दो हज़ार इक्कीस तक, सॉरी दो हज़ार बाईस तक, ठीक है। तो यहाँ पे था जो भी इम्पोर्टेंट डेट है इसका हम मैंने डिस्कस कर दिया है। और इसका कोई भी जैसे ही रजिस्ट्रेशन या चॉइस फिलिंग स्टार्ट होता है तो इसके video मैंने अपलोड सेपरेट video अपलोड कर दूंगा, तो आप चैनल सब्सक्राइब करके रखिए ताकि कोई भी अपडेट आएगा तो आपको सबसे पहले मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से संबंधित दिया गया है कुछ कि आपको क्या-क्या लगेगा डॉक्यूमेंट के समय, वेरिफिकेशन के समय। यहाँ पे देखेंगे इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट कर, इंटरमीडिएट का आपको एडमिट कार्ड रखना होगा और उसका प्रोविजनल सर्टिफिकेट और उसका मार्कशीट, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे मैट्रिक, मैट्रिक का भी आपको आपके पास होना चाहिए एडमिट कार्ड, प्रोविजनल सर्टिफिकेट और मार्कशीट होना चाहिए। और बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता यानी bcece का आपके पास एडमिट कार्ड होना चाहिए और फोटो, ठीक है, छः को फोटो होना चाहिए। आप वही फोटो देंगे जो आपका एडमिट कार्ड में ये फ़ोटो है, वही फ़ोटो सेम टू सेम लाना पड़ेगा, ठीक है। छः फ़ोटो चाहिए, एडमिट कार्ड चाहिए, इंटर का तीनों चाहिए और मैट्रिक का तीनों डॉक्यूमेंट चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट, इनकम सर्टिफिकेट और रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट होना चाहिए और करेक्टर सर्टिफिकेट आप कॉलेज से बनवा लेंगे जो भी इंटर जहाँ से किए होंगे, ठीक है। और यहाँ पे वन टू में दिया गया है विकलांग कोटा के लिए, तो आप लोग इसको चाहे तो पढ़ सकते हैं, ठीक है। और ये इतना ज़रूरी नहीं है। यहाँ पे copy of Aadhaar card, Aadhaar card original आपको लेके जाना पड़ेगा और उसका फ़ोटो कॉपी भी चाहिए। bcece 2021 का ऑनलाइन किए गए एप्लीकेशन फॉर्म का पार्ट ए और पार्ट बी हार्ड कॉपी लाना पड़ेगा प्रिंट आउट निकलवा के। रैंक कार्ड ऑफ bcece 2021 का रैंक कार्ड लाना पड़ेगा। Online counselling and registration and choice filling करने के उपरांत चॉइस स्लिप आपको मिलेगा, ठीक है। रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग करने के बाद चॉइस स्लिप मिलेगा, उसको भी प्रिंट आउट करके लेके आना पड़ेगा। उसके बाद है डाउनलोड किए गए प्रोविजनल अलॉटमेंट ऑर्डर, ठीक है। तो जो भी आपका कॉलेज अलॉट किया जाएगा उसको आप डाउनलोड करेंगे, उसको भी साथ में ले जाएंगे। उसके बाद है वेरिफिकेशन स्लिप, जांच सूची के two copy is downloaded along with biometric form in one copy and document verification के समय आपको ये मांगा जाएगा, ठीक है। तो उसका टू कॉपी बोल रहा है निकालवाने के लिए जब वेरिफिकेशन स्लिप मिल जाएगा तो, ठीक है। तो ये मेन जो डॉक्यूमेंट था इसका मैंने शॉर्ट में जो है डिस्कस कर दिया है। ऐसे डिटेल में video देखना चाहते हैं तो ऑलरेडी जो है Nirbhay one one YouTube channel पे अपलोड है, तो उसको जाके देख सकते हैं, ठीक है। और प्लस में यहाँ पे आपका मेडिकल सर्टिफिकेट भी लगेगा, ठीक है।
तो यहाँ पे जितना भी मेन मेन इंपॉर्टेंट चीज़ था मैंने डिस्कस कर दिया है। अगर video अच्छा लगता है ज़रूर एक बार लाइक कर दीजिएगा। अगर चैनल पर नए स्टूडेंट है चैनल सब्सक्राइब करके रखिए, ठीक है। और काउंसलिंग और जैसे ही स्टार्ट होगा आपको video के माध्यम से बता दिया जाएगा, ठीक है। Take care, bye bye.